हेलो गाईस मेरे यूटुब चैनल पुजबी तेजुकेसर में आप सभी का स्वागत है आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ SSCGT 2023 में पूछे गए सवाल जिसे हम टॉफिक वाइस कवर करेंगे ताकि आप सभी को आने वाले एक्जाम में मदद मिल सके एक ही डेट में तीनों सिप्ट में पूछे गए सवाल को कवर करेंगे प्रॉफिट एंड लॉज के तो देखिए लाव और हानी तीनों सिप्ट डेट दस एक दो हजाल पेज तो देखिए इसमें फर्स्ट कोश्चन को हल करते हैं फर्स्ट कोश्चन क्या दिया है तो देखिए फर्स्ट कोश्चन दिया है एक डीलर ने एक वस्टू पर बहत्तर हजार रुपै के अंकित मूल्य पर बीस प्रतिशत की छोट दी और दस पर्संड प्रतिशत की हानी वै की अंकित मूल्य पर उसे कितनी छोट देनी देना चाहिए जिससे उसे वस्टू पर चार सो चालीस रुपै का लाव हो कोश्चन मा यह कोश्चन ससी जी डी दो हजार तेईस सिप्ट वन में पूछा गया सवाल है के तो देखिए इसमें ऑप्सन भी दिये है तो ऑप्सन यहां पर लिख देती हूं तो एह नमर पर दिया है दस पॉइंट पांच परसेंट और वी नमर पर दिया है आठ पॉइंट पांच परसेंट और सी नमर पर दिया है ग्यारा पॉइंट पांच परसेंट और डी नमर पर दिया है नो पॉइंट पांच परसेंट तो देखिए इस कोश्चन को हल करते हैं कोश्चन क्या दिया है एक डीलर ने एक वश्च्टू पर वहत्तर हजार रुपए के अंकित मूले पर वीज प्रतिसत की छूट दी और दस प्रतिसत की हानी वै की अंकित मूले पर उसे कितनी छूट देना चाहिए जिससे उसे वश्च्टू पर 440 रुपए का लाव हो तो ये कोश्चन S.S.C. G.D. 2023 सिप्ट वन में पूछा गया सवाल है तो इसको आप ध्यान से समझेगा और कॉपी में नौट करते हुए चलिएगा तो आप सभी मेरी वीडियो को लाइक, सेयर और सस्क्राइब जरूर करें तो देखिए इस कोश्चन को हल करते हैं कोश्चन क्या दिया है यहां पर देखिए इसको हल करते हैं यहां पर अंकीत मूले क्या दिया है 72,000 रुपए तो यहां पर क्या निकालना है यहां पर पूछा है अंकीत मूले पर 20 प्रतिसद की छूट तो 20 प्रतिसद की छूट तो यहां पर देखिए 72,000 इंटू 20 परसंट की क्या है छूट है तो यहां पर देखिए 100 पर 20 परसंट की छूट तो कितना 80 के तो यह क्या है बिक्राय मूले के तो देखिए इसको हल करते हैं 2,0 से 2,0 कैंसिल तो यहां पर क्या बच्चा 720 और 80 तो देखिए 720 और 80 720 इंटू 80 करेंगे कितना हो जाएगा 576 के तो देखिए 5,760 रुपे तो यहां पर देखिए क्रेम मूले निकालेंगे क्रेम मूले निकालेंगे 5,760 इंटू 10 प्रतिसद की हानी वै की तो 100 पर कितना 90 के तो यहां पर देखिए 100 पर खरीदा और 90 पर बेचा के 10 से 10 कैंसिल 9 से 576 को काटेंगे कितनी बार में कटेगा 640 के तो 640 इंटू 100 करेंगे कितना होगा 64,000 कितना के लिए हुआ सभी को तो आगे देखिए उसमें क्या निकालना है नया मूले नया विक्राए मूले निकालेंगे तो अंकित मूले पर उसे कितनी छूट देना चाहिए जिससे उसे वस्तु पर का लाव हो तो तो देखिए इसको हल करते हैं नया मूले निकालेंगे नया विक्राए मूले नया विक्राए मूले निकालेंगे इसका तो देखिए क्या दिया है यहां पर देखिए 64,000 प्लस 440 को प्लस करेंगे 64,000 और 440 को प्लस करेंगे कितना होगा तो देखिए 64,440 होगा देखिए में क्या रखिएंगे 72,000 और 64,440 तो यहां पर देखिए 72,000 और 64,440 में डिसकाउंट कितने का होगा 5,760 के तो यहां पर क्या रखिएंगे 72,000 के तो देखिए गुणा किस से करेंगे 100 से 20 से 20 कैंसील 10 से 10 कैंसील तो यहां पर देखिए 72 कर जाएगा कितने से 8 से 576 कर जाएगा कितने से 84 तो देखिए 84 बटा 8 भाग देंगे तो कितना होगा 10.5% तो यही इसका right answer होगा तो इसमें देखिए option में इसका A right होगा तो इतना clear हुआ सभी को तो फिर से देखिए क्या करना है तो यहाँ पे अंकित मूल्य क्या दिया है 72,000 रुपए तो इसमें बिरक्राय मूल्य निकालेंगे तो 72,000 इंटू तो यहाँ पे 20 प्रतिसत छूट दी है तो 100 पर कितना 80 तो 2,0 से 2,0 कैंसिल तो यहाँ पे क्या बचा 720 और 80 तो गुणा करेंगे तो कितना होगा 5760 रुपए तो यहाँ पे देखिए क्राय मूल्य क्राय मूल्य निकालेंगे 5760 इंटू तो यहाँ पे 10 प्रतिसत की हानिवै की तो 100 पर कितना 90 तो 100 रुपए में खरीदा और 90 में पेचा तो देखिए 10 से 10 कैंसील 9 से 586 को काटेंगे कितनी बार में कटेंगा 640 और 640 इंटू 100 करेंगे तो कितना 64000 तो इसमें 64000 क्या किये इसमें बेचे तो देखिए नए अविक्राय मूल्य निकालेंगे इसमें तो 64000 प्लस क्या रखेंगे उसे बस्तू पर कितना 440 रुपए का लाव हो तो 440 प्लस करेंगे तो कितना होगा 644440 तो यहां पे देखिए क्या रखेंगे 72000 और 644440 इसमें डिस्काउंट कितने का होगा 500760 रुपए और कितने के ऊपर 72000 अग गुणा किसे करेंगे 100 से 20 से 20 से 20 कैंसल हो जाएगा 10 से 10 कैंसल हो जाएगा तो देखिए बाहतर कर जाएगा 58 से और 566 कर जाएगा 84 से तो इसमें भाग देएगे 84 बाटा आट तो कितना होगा 10.5% तो इसमें एह नमर इसका राइट आंसर हो जाएगा तो इतना सभी को समझ में आया तो नौट कर लीजिए तो आगे बढ़ें नेस्ट कोश्चन की और तो जलिया आगे बढ़ते हैं नेस्ट कोश्चन की और तो नेस्ट कोश्चन क्या दिया है इसमें नेस्ट कोश्चन दिया है एक दुकान दार अपनी वस्टू वस्टूओं पर 40 परसंट की छूट देता है और उसके बाद भी 20 परसंट का लाव अरजित करता है जोवी सो अंकीत मूले वाली एक वस्टू के लिए दुकान दार कितनी क्रै मूले भुकतान करता है कोश्चन मांग ये कोश्चन SSC GD 2000 23 सिप्ट 1 में पूछा गया सवाल है के तो देखिए इसमें आफ्सन भी दिया है ये नमर पर दिया है 11322 और B नमर पर दिया है 11728 और C नमर पर दिया है 1200 और D नमर पर दिया है 1440 तो देखिए कोश्चन ही इसमें क्या दिया है इसको हल करते है एक दुकानदार अपनी वस्तुओं पर 40% की छूड देता है और उसकी बाद भी 20% का लाव अरजित करता है 2400 अंकित मूले वाली एक वस्तु के लिए दुकानदार कितनी क्रैमूल ले भुक्तान करता है तो यह कोश्चन SSC GD 2000 23 सिप्ट 1 में पूछा गया सवाल है कि इसको आप ध्यान से समझेगा और कॉपी में नौट करते हुए चलिएगा तो देखिए इसको हल करते हैं 2400 इंटू तो देखिए एक दुकानदार अपनी वस्तुओं पर 40 परसिंग की छूट देता है तो के 100 पर कितना 60 के तो 2 0 से 2 0 कैंसेल तो यहां पर क्या बचा 24 60 24 इंटू 60 करेंगे कितना होगा 1440 तो आगे देखिए तो विक्रे मूली क्या है 1440 तो देखिए इसमें कितनी क्रे मूली का भुक्तान करता है तो इसमें क्रे मूली निकालेंगे 1440 इंटू तो आँ पर देखिए इसमें 20 परसेंट का लावर जित करता है के तो 100 पर कितना 120 परसेंट का लावर जित करता है तो 10 से 10 तो 144 कर जाएगा 12 से कितनी बार में 12 बार में तो 12 इंटू 100 करेंगे तो कितना होगा 1200 तो देखिए इसमें उप्सन में C नमल इसका राइट हो जाएगा इतना सभी को समझ में आया फिर से देखिए क्या करना है एक दुकानदार अपनी बस्तूओं पर कितना 40 परसेंट की छूट देता है तो आप देखिए 2400 अंकित मूल कितना दिया है 2400 इंटू क्या रखेंगे 100 पर कितना 40 परसेंट की छूट तो 60 20 से 20 के एंसिल 2400 इंटू साट करेंगे कितना 1440 तो विक्रैमूली क्या होगा इसका 1440 तो इसमें पूछा है क्रैमूली भुक्तान करता है कि क्रैमूली निकालेंगे 1440 इंटू तो यहाँ पर देखिए 20 परसेंट का लावर्जित करता है तो 100 पर 120 परसेंट तो एक 0 से 10 कैंसिल 144 कर जाएगा 12 से इतनी बार में 12 बार में तो आँ पर देखिए 12 इंटू 100 करेंगे कितना 1200 तो C नमर इसका राइट होगा तो नौट कर लीजिए तो आगे बढ़े हैं नेस्ट कोश्चन की और तो चलिए आगे बढ़े हैं नेस्ट कोश्चन की और तो नेस्ट कोश्चन क्या दिया है तो देखिए नेस्ट कोश्चन को हल करते हैं तो नेस्ट कोश्चन क्या दिया है दिव्या ने एक कार तीन लाग पचास हजार में खरीदी और चार लाग पैंतीस हजार में बेची उसका लाग प्रतिसत कितना है एक दसम लव इस्थान तक सही कोश्चन माँ यह कोश्चन ऐसे इस्सी जी डी दो हजार तेईस सिफ्ट वन में पूछा गया सवाल है तो देखिए इसमें आफसन भी दिये हैं तो आफसन क्या दिया है इसमें देखिए ए नमर पर देखिए ए नमर पर दिया है 21.5% और वी नमर पर दिया है 23.3% और सी नमर पर दिया है 24.3% और डी नमर पर दिया है 20.7% तो देखिए इस कोश्चन को हल करते हैं तो कोश्चन क्या दिया है दिव्या ने एक कार 3.5,000 में खरीदी और 4.35,000 में बेची उसका लाव प्रितिसाद कितना है एक दसमलाव इस्थान तक सही है SSC GD 2023 सिप्ट वन में पूछा गया सवाल है तो देखिए इसको हल करते हैं तो देखिए यहां पर क्या दिया है दिव्या ने एक कार 3.5,000 में खरीदी और 4.35,000 में क्या की बेच दी प्रॉफिट कितने का होगा 3.5,000 और 4.35,000 में प्रॉफिट कितने का होगा 85,000 और कितने के उपर 3.5,000 और गुणा किसे करेंगे 100 से 2.0 से 2.0 कैंसिल 2.0 से 2.0 कैंसिल अब यां क्या बचा 850 और नीचे 35 तो 35 कर जाएगा कितने से 7 से और 850 कर जाएगा 170 तो यां पर 170 बटा 7 भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा 24.3% तो यही इसका राइट आंसर होगा तो इसमें देखिए C नम्मर इसका राइट हो जाएगा कि इतना सभी को किलियर हुआ फिर से देखिए क्या करना है तो यां पर क्या दिया है दिव्या ने एक कार 3,5,000 में क्या की खरी दी और 4,35,000 में बेज दी तो देखिए उसका लाइट राइट कितना होगा तो यहां पर प्रॉफिट कितने का होगा 85,000 बटा कितने के उपर 3,50,000 गुड़ा किसे करेंगे 100 परसंटेज हमेशा 100 होती है तो देखिए 2,0 से 2,0 कैंसिल 2,0 से 2,0 कैंसिल 850 कर जाएगा 170 से 35 कर जाएगा 7 से तो यहां पर 170 बटा 7 भाग देंगे तो कितना आएगा 24.3% तो C नमर इसका राइट आंसर होगा तो नोट कर लीजिए तो आगे बढ़ें नेश्ट कोश्चन की और तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेश्ट कोश्चन की और तो नेश्ट कोश्चन क्या दिया है मोहन एक टेवल को 18% है तो टेवल का क्राय मूल्य क्या होगा? कोश्चन मा ये कोश्चन SSC GD 2000 23 SIPT 1 में पूछा गया सवाल है तो देखे इसमें ओफ्सन भी दिये है A नमर पर दिया है 2480 रुपए और B नमर पर दिया है 2500 रुपए और C नमर पर दिया है 2400 रुपए और D नमर पर दिया है 2440 रुपए तो देखे कोश्चन क्या दिया है इसमें मोहन एक टेवल को 2832 पर बेच रहा है यदि उसका लाव 18% है तो टेवल का क्रैमोल क्या होगा तो देखे इसको खल करते हैं 2832 इन्टू तो देखे उसका लाव कितना दिया है 18% तो 100 पर कितना 118 तो देखे 118 कट जाएगा कितने से 69 और 100 कट जाएगा कितने से 50 तो 2832 को 69 से काटेंगे कितनी बार में कटेगा 48 तो यहाँ पर देखे 48 इन्टू 50 करेंगे कितना होगा 2400 कि यही इसका राइट आंसर होगा तो इसमें देखे C नम्मर इसका राइट होगा तो फिर से देखे क्या करना है इसमें क्या दिया है 2832 इन्टू तो इसका लाव कितना दिया है 18% तो 100 पर कितना 118 तो 118 को काटेंगे कितनी बार में कटेगा 69 और 100 को काटेंगे ने बार में 50 तो देखे 2832 को 69 से काटेंगे कितनी बार में कटेगा 48 48 इन्टू 50 करेंगे तो कितना होगा 2400 तो इसमें C नमर इसका राइट होगा इतना किलियर हुआ अभी को तो नौट कर लीजिए तो आगे बढ़ें नेस्ट कोश्चन की और तो शलिए आगे बढ़ते हैं नेस्ट कोश्चन की और तो नेस्ट कोश्चन इसमें क्या दिया है नेस्ट कोश्चन दिया है एक डीलर अपने माल पर क्राय मूले से पंद्रा पर्सेंड अधीक अंकीत मूले है है फिर वह उस पर बीस पर्सेंड की छूट देता है उसका हानी प्रतीसत क्या होगा कोश्चन माल ये कोश्चन से सी जी डी दो हजार ते इस सिप्ट दो पर पूछा गया सवाल है तो देखे इसमें ओप्सन भी दिये है तो ओप्सन क्या दिया है इसमें साथ पर्सेंड और बी नमर पर दिया है आट पर्सेंड और सी नमर पर दिया है छे पर्सेंड और डी नमर पर दिया है पांच पर्सेंड तो देखे इस कोश्चन को हल करते हैं तो इसमें देखिए कोशन क्या दिया है एक डीलर अपने माल पर क्राय मूले से 15% अधिक अंकित मूले है फिर वह उस पर 20% की छूड देता है तो उसका हानी प्रतिसत क्या होगा तो यह कोशन से सी जीरी 2023 सिप्ट टू में पूछा गया सवाल है तो देखिए इसको हल करते हैं तो यहां पर क्या दिया है क्राय मूले कितना दिया है 15% अधिक तो देखिए 100 पर कितना 115 तो 115 इंटू फिर वह उस पर 20% की छूड देता है तो देखिए 100 पर कितना 80 तो देखिए 1 0 से 1 0 कैंसिल 8 कट जाएगा कितने से चार बार में 10 कट जाएगा किने से 5 तो यहां पर देखिए 115 इंटू 4 करेंगे तो कितना होगा 460 और 460 में 5 का भाग देंगे तो कितना होगा 92 तो देखिए 100 पर खरीदा और 92 पर बेचा तो यहां पर खरीदा और 92 पर बेचा तो यहां पर लॉस कितने का होगा 8 परसेंट का तो देखिए इसमें वी नमर इसका राइट आंसर होगा तो इतना किलियर हुआ सभी को फिर से देखिए क्या करना है तो यहां पर क्रेम मूरली से 15 परसेंट अधी तो 100 पर 115 कितना 115 इंटू 20 परसेंट की छूड देता है तो 100 पर 80 के तो 1 0 से 1 0 कैंसील 8 कर जाएगा कितने से 4 वार में और 10 कर जाएगा 5 से तो यहां पर 115 इंटू 4 करेंगे तो 460 और 460 में 5 का भाग देंगे कितना हो जाएगा 92 तो 100 में खरीदा और 92 में बेचा तो यहां पर लॉस कितने का होगा 8 परसेंट का के तो इतना सभी को समझ में आया तो इसमें वी नमर इसका राइट आंसर होगा तो नौट कर लीजिए तो आगे बढ़ें नेश्ट कोश्चन की और चलिए आगे बढ़ते हैं नेश्ट कोश्चन की और तो नेश्ट कोश्चन इसमें क्या दिया है नेश्ट कोश्चन दिया है डिसकाउंड इसकी के तहद बीस परसेंड की छूट देने के बाद भी दस परसेंड का लाव होता है यहें बताएं की अंकीत मूली क्राइमूल से कितने प्रतिसत अधिक है है कोश्चन मार यह कोश्चन स्सी जी डी दो हजार तेईस सिप्ट तीन में पूछा गया सवाल है तो देखी इसमें ओप्सन भी दिये है तो ए नमर पर दिया है चालीस परसेंड और बी नमर पर दिया है 35.2 परसेंड और C नमर पर दिया है 49 परसेंड और D नमर पर दिया है 37.5 परसेंड तो देखी इस कोश्चन को हल करते है तो कोश्चन क्या दिया है डिसकांड इसकीम के तहद 20 परसेंड की छूट देने के बाद भी दस परसेंड का लाव होता है यह वताएं की अंकित मूली क्राय मूली से कितने प्रतिसत अधीक है तो हाँ कोश्चन क्या दिया SSC GD 2023 सिप्ट तीन में पूछा गया सवाल है तो देखिए तो देखिए आँ पर क्या दिया है 20% की छूट देने के बाद भी तो 100 पर कितना 20% की छूट तो 80 और 100 पर 10% का लाव होता है तो कितना 110 तो देखिए 80 और 110 में डिसकांट कितने का होगा 30 का और कितने के उपर 80 और गुणा किस से करेंगे 100 से तो यहाँ पर देखिए 10 से 10 cancel 8 कर जाएगे कितने से 2 और 100 कर जाएगे कितने से 25 तो यहाँ पर 3 इंटू 25 करेंगे कितना होगा 75 और यहाँ पर क्या बच्चा 2 75 में 2 का भाग देंगे तो कितनी बार में जाएगा 37.5% तो देखिए इसमें यही इसका right answer होगा तो इसका D नमर right होगा तो इतना clear हुआ सभी को तो फिर से देखिए क्या करना है 20% की छूड देने के बाद V तो 100 पर 80 और 10% का लाव होता है तो 100 पर 110 80 और 110 में डिसकार्ण कितने का होगा 30 का और कितने के उपर 80 और गुणा किस से करेंगे 100 से 1 0 से 1 0 कैंसिल 8 कट जाएगा 2 से और 100 कट जाएगा 25 से तो 3 इंटू 25 करेंगे 75 और यहाँपी क्या बचा 2 75 में 2 का भाग देंगे कितनी बार में कटेगा 37.5% तो इसमें D नमर इसका राइट होगा तो नौट कर लीजिए आप सभी को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सेयर, एंड सस्क्राइब जरूर करें मिलते हैं नेस्ट वीडियो में के